नमस्कार दोस्तों, आज हम class 11 chemistry unit 7 equilibrium की एक्सरसाइज का सॉल्यूशन सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है 7.1, a liquid is in equilibrium with its vapour in a sealed container at a fixed temperature. The volume of the container is suddenly increased. और यहाँ पे तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं जिसको हम वन बाय वन सॉल्व करेंगे। तो पहला हमारा क्वेश्चन है what is the initial effect of a change on a vapour pressure. तो यहाँ पे जो कंडीशन दी गई है वो हम इमेज से पहले समझेंगे। तो देखो ये हमारा एक क्लोज कंटेनर है जिसमें यहाँ पे लिक्विड फिलअप है और ये जो सील कंटेनर है उसका टेम्परेचर हमने फिक्स रखा है और सडनली हम इसका वॉल्यूम इंक्रीज करने वाले हैं। तो देखिए जैसे हम इसका वॉल्यूम इंक्रीज करेंगे तो ये देखो ये इसका वॉल्यूम ज़्यादा हो गया। अब हमें देखना है कि वेपर प्रेशर पे क्या इफेक्ट होने वाले हैं। तो जब भी इसका वॉल्यूम कम था तो देखो जितनी भी वेपर थी वो इतने ही एरिया में थी और वो प्रेशर इस पे अप्लाई कर रही थी जो था हमारा वेपर प्रेशर। अब इसका वॉल्यूम बढ़ गया है, मतलब साइज बढ़ गई है, तो जो वेपर थी वो पूरे इतने एरिया में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी, मतलब यहाँ पे जो प्रेशर लग रहा था वो अब कम हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि वेपर प्रेशर डिक्रीज होगा। दूसरा क्वेश्चन है how do rates of evaporation and condensation change initially. अब जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आया कि जिसमें Equilibrium डिस्टर्ब होता है वो तब Le Chatelier's Principle यूज होता है। According to Le Chatelier's Principle, जब भी कोई सिस्टम Equilibrium में होती है और उसको हम डिस्टर्ब करते हैं by temperature change, volume change या कॉन्सेंट्रेशन चेंज, तो सिस्टम खुद एक नया Equilibrium एस्टेब्लिश करती है in a such a way that कि हमने जो भी डिस्टर्बेंस क्रिएट की है उसकी इफेक्ट मिनिमाइज हो। अब यहाँ पे हमने वॉल्यूम इंक्रीज किया है जिसकी वजह से उसका वेपर प्रेशर कम हुआ है। अब सिस्टम क्या ट्राई करेगी कि वेपर प्रेशर को बढ़ाने का ट्राई करेगी। देखो यहाँ पे दो फिनोमिना हो रही है, इवापोरेशन एंड कंडेंसेशन। इवापोरेशन होगा तब लिक्विड वेपर में कन्वर्ट होगा और वेपर प्रेशर बढ़ेगा, और उसका रिवर्स है कंडेंसेशन, मतलब वेपर अगर लिक्विड में कन्वर्ट हो रही है तो वेपर प्रेशर डिक्रीज होगा। तो यहाँ पे वेपर प्रेशर बढ़ाना है, मतलब इवापोरेशन ज़्यादा होगा और कंडेंसेशन कम हो जाएगा। इसीलिए देखो यहाँ पे इसका आंसर ये होगा कि मोर इवापोरेशन विल अकर और जो कंडेंसेशन है उसका रेट डिक्रीज होगा, तब जाके ये मेंटेन रहेगा। थर्ड क्वेश्चन है what happens when equilibrium is restored finally and what will be the final vapour pressure. देखो जब भी ये सिस्टम को Equilibrium में होती है और फिक्स टेम्परेचर होता है तो जो इनिशियली वेपर प्रेशर था उतना ही वेपर प्रेशर बाद में हो जाएगा, वो फिक्स रहेगा क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर भी फिक्स है, इसीलिए यहाँ पे वेपर प्रेशर में कोई भी चेंज नहीं आएगा। अब हमारा दूसरा क्वेश्चन है 7.2, What is Kc for the following equilibrium when equilibrium concentration of each substance is SO2 का concentration है 0.60 मोलर, O2 का concentration है 0.82 मोलर एंड SO3 का concentration है 1.90 मोलर। और यहाँ पे केमिकल रिएक्शन दी है 2SO2 gas plus O2 gas gives 2SO3। तो ये सॉल्व करने से पहले आपको पता होना चाहिए एक जनरलाइज इक्वेशन और उसका केसी कैसे लिखते हैं वो। तो देखो यहाँ पे मैंने लिखी एक जनरल इक्वेशन है A mole A plus B mole B gives C mole C and D mole D. यहाँ पे ए एंड बी मतलब capital A and capital B reactant है, capital C and capital D product है और ये जो स्मॉल में A B C and D लिखे हैं वो उसके स्टॉकियोमेट्रिक नंबर मतलब ये उसके मोल है। ए के ए जितने मोल है, कैपिटल बी के स्मॉल बी जितने मोल है, कैपिटल सी के स्मॉल सी जितने मोल है और कैपिटल डी के स्मॉल डी जितने मोल है। अब इस इक्वेशन के लिए मैं के से लिखना चाहूँ तो उसका इक्वेशन होगा C raise to C, D raise to D, A raise to A and B raise to B. तो इस इक्वेशन का रेफरेंस लेके आप इस इक्वेशन के लिए के सी के इक्वेशन लिखेंगे तो आपको ये इक्वेशन मिलेगी K C is equal to S O three raise to two. देखो ये प्रोडक्ट है और वो एस ओ थ्री है और उसके टू मोल है इसलिए हमने रेस टू टू किया। और ये दोनों रिएक्टेंट है एस ओ टू तो पहले मैंने ये लिखा और इसके दो मोल है मतलब रेस टू टू और ओ टू का वन मोल है तो ओ टू रेस टू यहाँ पे वन है। अब ये जो है स्क्वायर ब्रैकेट उसका मतलब कॉन्सेंट्रेशन होता है। तो देखो यहाँ पे एस ओ थ्री का कॉन्सेंट्रेशन कितना है 1.90, तो वो हमने लिखा, एस ओ टू का है 0.60 और ओ टू का है 0.82। तो हमने यहाँ पे सारे के सारे कॉन्सेंट्रेशन लिख दिए हैं। अब सीधा मैथमेटिकल काम करना है तो हमने इसका स्क्वायर कर दिया तो वो आया 3.61 और इसको पूरा सॉल्व करोगे तो यहाँ पे आएगा 3.61 डिवाइडेड बाय 0.2952 और इसका आंसर आएगा 12.23। अब देखो यहाँ पे मैंने कोई यूनिट नहीं लिखा है, क्यों नहीं लिखा है? क्योंकि हम उसका यूनिट डिराइव करने वाला है। तो देखो यहाँ पे स्क्वायर है, यहाँ पे स्क्वायर है और यहाँ पे सिर्फ वन है, मतलब यहाँ पे यूनिट है वो मोलारिटी का स्क्वायर है, ये भी मोलारिटी का स्क्वायर है और ये मोल में आएगा। तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे तो केसी क्या होगा वन बाई एम, मतलब केसी का यूनिट होगा वन अपॉन मोलारिटी। तो वन अपॉन एम बराबर क्या होगा M raise to minus one. तो यहाँ पे केसी का यूनिट आएगा M raise to minus one. तो इस तरह से आप ये कोई भी इक्वेशन दी हो उसका कॉन्सेंट्रेशन दिया गया हो तो आप केसी को फाइंड आउट कर सकते हैं और इस तरह से आपको फाइंड आउट करना है केसी का यूनिट। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 7.3, at a certain temperature and total pressure of ten raised to five Pascal, iodine vapor contains 40% by volume of iodine atoms. और इक्वेशन है I2 gas gives 2I gas. Calculate Kp for this equilibrium.
देखो इस इक्वेशन में ये आई टू लिखा है ना, वो आई टू होते हैं यहाँ पे एज अ मोलिकुलर फॉर्म में, और ये है यहाँ पे एटम के फॉर्म पे। और यहाँ पे के पी फाइंड आउट करता है, यहाँ पे के सी नहीं है के पी है, क्योंकि ये पी मतलब होता है गैस, प्रेशर है, प्रेशर किसका होता है, गैस का होता है, और ये दोनों कंपोनेंट यहाँ पे गैसियस फेज में है और यहाँ पे प्रेशर पास्कल में दिया गया है। तो देखो यहाँ पे के पी की इक्वेशन कौन सी आएगी, तो यहाँ पे प्रोडक्ट आई एटम्स है, तो हम लिखेंगे पी आई एटम्स, मतलब आयोडीन एटम्स का प्रेशर, और यहाँ पे टू है तो रेस टू टू किया, और नीचे यहाँ पे क्या आएगा, तो रिएक्टेंट है तो प्रेशर ऑफ आई टू, मतलब ये जो आई टू है ना उसका प्रेशर। अब ये दोनों वैल्यू हमें चाहिए, तो ये कहाँ से मिलेगी, तो यहाँ पे क्लियरली लिखा है iodine vapour contains 40% by volume of iodine atoms. तो इसका यूज करके हमें इन दोनों की अमाउंट को फाइंड आउट करना है। तो चलिए पहले हम करते हैं find out partial pressure by I atoms. तो वो कितना होता है, 40% बाय टोटल, तो मतलब कि 40 divided by 100 into P total. तो पी टोटल हमारे पास है कितना, टेन रेस टू फाइव, तो ये पी टोटल की जगह पे हम लिखेंगे टेन रेस टू फाइव। अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमें आयोडीन एटम्स का जो प्रेशर मिलेगा वो होगा four into ten raise to four pascal. और यहाँ पे 40% जो है वो ऑक्यूपाई होता है बाय एटम्स, तो जो 60% बचा वो क्या होगा, तो वो बाय आई टू मोलिक्यूल होगा। तो the partial pressure by I two molecules, तो वो हो गए 60 divided by 100 into P total. Again मैं बता रहा हूँ कि 60 कहाँ से आया, तो टोटल प्रेशर में से 40% प्रेशर किसका है, एटम्स का है, तो बाकी बचा जो है वो किसका होगा, आई टू मोलिक्यूल्स का होगा। तो 100 माइनस फोर्टी तो आएगा 60, तो ये 60% उसका प्रेशर है आई टू का। अब यहाँ पे पी टोटल की जो वैल्यू है वो रखेंगे हम टेन रेस टू फाइव, तो इसको सॉल्व करने से हमें आई टू का जो प्रेशर मिलेगा वो होगा six into ten raise to four pascal. अब ये दोनों वैल्यू हमारे पास अवेलेबल है आई टू एटम्स की as well as I two molecule की, तो वो दोनों वैल्यू हम यहाँ पे रख रहे हैं। तो देखो वो वैल्यू हमने यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दी। अब यहाँ पे 2 है तो इसका हमने स्क्वायर करना पड़ेगा, तो हमने वो स्क्वायर कर दिया, यहाँ पास्कल का भी स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा केपी मिलेगा two point six six into ten raise to four और यूनिट आएगा पास्कल, क्योंकि ये पास्कल का स्क्वायर है और ये पास्कल है, तो एक एक कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो सिर्फ पास्कल बचेगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 7.4, write the expression for the equilibrium constant K C for each of the following reaction. तो देखो सबसे पहले हम पहली रिएक्शन लिखने वाले हैं कि वो है two N O C L gas gives two N O gas plus C L two gas. आपको पता है मैंने पहले न्यूमेरिकल में सिखाया था आपको generalise equation A mole A plus B mole B give C mole C and D mole D है, तो के सी कैसे लिखा जाएगा। अब इसका रेफरेंस लेके हमें यहाँ पे करना है। तो देखो पहले ऊपर प्रोडक्ट आएगी डिवाइडेड बाय रिएक्टेंट होगा और ये जो उसका स्टोकियोमेट्रिक कांस्टेंट है वो उसके पावर में आएगा। तो देखो के सी की इक्वेशन क्या होगी, K C is equal to यहाँ पे प्रोडक्ट है N O gas raise to two आएगा, सी एल टू है रेस टू वन आएगा क्योंकि यहाँ पे 1 मोल है, और ये एन ओ सी एल जो रिएक्टेंट है रेस टू टू आएगा। तो ये हुई इक्वेशन के सी की।
दूसरी इक्वेशन है हमारी two C U N O three twice solid gives two C O plus four N O two gas plus O two gas. इस रेफरेंस को लेकर आप इसका इक्वेशन के सी का लिखोगे तो आपको ये मिलेगा। अगर आप ये आंसर में लिखते हो तो ये आपका गलत है, क्योंकि एक और कंडीशन है जो आपको ध्यान में रखनी है कि pure liquids and solid can be ignore while writing the equilibrium constant expression. मतलब हमें यहाँ पे pure solid and pure liquids को नहीं लिखना है। तो यहाँ पे सॉलिड कौन है, तो देखो ये सी यू ओ सॉलिड है, प्योर सॉलिड, और यहाँ पे C U N O three twice वो भी सॉलिड है। तो हमें इन दोनों को इग्नोर करना है while writing the value of K C. तो हम ये भी निकाल देंगे और ये भी निकाल देंगे, तो सिर्फ बचेगा क्या, N O two raise to four and O two raise to one. तो ये है equation for K C for this reaction. अब हम देखेंगे नेक्स्ट इक्वेशन जो है हमारा C H three C double O C two H five aqueous plus H two liquids give C H three C double O H aqueous plus C two H five O H aqueous. Again इसके लिए हम के सी की इक्वेशन लिखे तो ये वाली आएगी, और यहाँ पे भी हमें एक पॉइंट ध्यान में रखना है कि प्योर लिक्विड एंड सॉलिड को इग्नोर करना है, और ये एच टू हमारा लिक्विड है तो हमें इसको कंसिडर नहीं करना है। तो ये हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारी वैल्यू मिलेगी के सी की जो आपको स्क्रीन पे दिख रही है। अब आपके लिए है ये थर्ड तो हो गया और फोर एंड फाइव है जिसको आपको खुद ही ट्राई करना है और कमेंट में लिखना है, जिससे पता चल जाएगा कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया है कि नहीं आया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 7.5, find out the value of K C for each of the following equilibria from the value of K P. अब ध्यान से देखो यहाँ पे के सी की वैल्यू फाइंड आउट कर दी हमने के पी से, और इन दोनों इक्वेशन के लिए हमें के सी फाइंड आउट करना है। तो पहले हमें पता होना चाहिए के सी और के पी का रिलेशनशिप क्या है। के पी और के सी का जो रिलेशनशिप है वो है K P is equal to K C R T raise to delta N. अब इस इक्वेशन का यूज करके हमें के सी फाइंड आउट करना है, तो के सी को सब्जेक्ट बनाएंगे तो हमें इक्वेशन मिलेगी K C is equal to K P divided by R T raise to delta N. अब पहली इक्वेशन के लिए हम लिखने वाले हैं, तो ये पहली इक्वेशन हमने लिख दी। तो यहाँ पे के पी कितना है, तो वो गिवन है one point eight into ten raise to minus two. फिर आर की वैल्यू कितनी है, तो वो होगी point zero eight three one bar litre per mole per kelvin. साथ में यहाँ पे टी टेम्परेचर जो है वो है 500 केल्विन, तो वो हमने लिख दिया। और अब बात आती है डेल्टा एन की, तो ये डेल्टा एन क्या है, तो डेल्टा एन होता है mole of products minus mole of reactants. तो यहाँ पे मोल ऑफ प्रोडक्ट कितनी है, तो यहाँ पे 2 है और ये 1 है, तो 2 प्लस 1 3 हो जाएगा। और रिएक्टेंट कितना है, सिर्फ 2 है, तो वो 2 लिखेंगे, तो 2 प्लस 1 माइनस 2, तो आंसर कितना आएगा, 1 आएगा। तो डेल्टा एन की वैल्यू इस इक्वेशन के अंदर होगी 1। अब ये सभी वैल्यू को हम इस इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करेंगे तो देखो हमें जो आंसर मिलेगा केसी का वो होगा 4.332 into ten raise to minus four. और सेम फंडामेंटल्स यूज़ करके हम इस दूसरी इक्वेशन के लिए भी के सी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो चलिए हम पहले लिखेंगे के पी की वैल्यू जो गिवन है 167, आर गिवन है 0.0831। कभी कभी ये देते हैं और कभी नहीं भी देते, इसलिए आपको उसको याद रखना है। टेम्परेचर यहाँ पे गिवन है 1073 केल्विन, वो भी लिख दिया। और डेल्टा एन तो वो कितना होगा, तो यहाँ पे प्रोडक्ट में कितने हैं 1 प्लस 1 मतलब 2 और रिएक्टेंट है 1, तो 2 माइनस 1 आंसर आएगा 1। अब ये सभी वैल्यू को हम इस इक्वेशन में रखेंगे तो हमें आंसर मिलेगा केसी का 1.872। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 7.6, for the following equilibrium Kc is equal to 6.3 into ten raise to fourteen at thousand kelvin. मतलब ये जो फॉरवर्ड रिएक्शन है उसके लिए तो केसी दिया है, लेकिन हमें रिवर्स रिएक्शन के लिए केसी प्राइम फाइंड आउट करना है। तो देखो वो कैसे करेंगे, तो आपको पता होना चाहिए। मैं आपको एक जनरलाइज इक्वेशन बताता हूँ कि अगर हमारे पास कोई ऐसी इक्वेशन है A mole A plus B mole B give C mole C and D mole D, तो फॉरवर्ड रिएक्शन का Equilibrium कांस्टेंट होगा के सी और रिवर्स का होगा के सी प्राइम। और इन दोनों का जो रिलेशनशिप है वो ऐसा होगा K C is equal to one upon K C prime. तो अगर मुझे के सी प्राइम चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, तो K C prime is equal to one upon K C, जो कि हमारे केस में अभी के सी हमें दिया गया है जो है six point three into ten raise to fourteen, तो वो वैल्यू हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे तो हमारा के सी प्राइम होगा one upon six point three into ten raise to fourteen और इसको सॉल्व करोगे तो हमें आंसर मिलेगा one point five nine into ten raise to minus fifteen. तो ये हमारा आंसर है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 7.7, explain why pure liquid and solid can be ignored while writing the equilibrium constant expression. तो यहाँ पे क्वेश्चन पूरा रिलेटेड है हमारे लास्ट क्वेश्चन से कि हमने Equilibrium कांस्टेंट जो लिखा था उसमें हमने प्योर लिक्विड एंड सॉलिड को इग्नोर किया था। तो ये क्वेश्चन यही है कि हम क्यों इग्नोर कर रहे हैं। तो जब भी हम कोई रिएक्शन की बात करते हैं तो उसमें जब भी प्योर सॉलिड या लिक्विड होते तो उनके कॉन्सेंट्रेशन सिग्निफिकेंटली चेंज नहीं होते। अगर वो चेंज नहीं होते मतलब वो कांस्टेंट है तो उसका ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। इसीलिए हम जब भी के सी की वैल्यू लिखनी होती है तब हम उसको इग्नोर करते हैं। हमारा नेक्स्ट न्यूमेरिकल है 7.8, reaction between N2 and O2 take place as follows. तो यहाँ पे रिएक्शन दी गई है। फिर लिखा है if a mixture of 0.482 mole of N2 and 0.933 mole of O2 is placed in a 10 liter reaction vessel and allowed to form a N2O at a temperature for which Kc is equal to 2.0 into 10 raised to minus 37, determine the composition of a equilibrium mixture. मतलब यहाँ पे N2 and O2 के मोल्स दिए गए हैं, Kc की वैल्यू गिवन है, यहाँ पे 10 लीटर रिएक्शन वेसल के बारे में बताया गया है और हमें फाइंड आउट करना है कि Equilibrium मिक्सचर में जो भी कंपोजिशन है, मतलब कितना N2 होगा, O2 कितना होगा, N2O कितना होगा, वो फाइंड आउट करना है। तो जब भी ऐसा कोई न्यूमेरिकल आए तो आपको क्या करना है, एज अ टेबुलर फॉर्म में ये पूरा रिप्रेजेंट कर देना है। जैसा कि मैंने यहाँ पे भी आपको दिखा रहा हूँ और सिखा भी रहा हूँ। तो देखिए ये जो टेबल है इसमें मैंने पहले यहाँ पर रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट लिख दी है, N2 and O2 as a reactant और ये हमारी प्रोडक्ट है। अब इनिशियल लेवल पे कितना N2 था तो वो है 0.482, तो हमने लिख दिया। O2 कितना है 0.933, तो वो भी लिख दिया। और रिएक्शन जब इनिशियल फेज में है तब प्रोडक्ट कुछ भी नहीं होती, इसलिए यहाँ पर हमने ज़ीरो रखा। अब इमेजिन कर लेते हैं कि जब भी Equilibrium आता है तब ये हमारा N2 X जितना बनेगा, इसलिए मैंने प्लस एक्स लिखा। अब ध्यान से देखो ये N2 एंड N2O दोनों के दो दो मोल है, मतलब ये इक्वी मोलर है, और ये O2 वन मोल है, मतलब ये इससे हाफ है। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि ये X जितना बना और ये X जितना कम हुआ है, तो ये कितना कम हुआ होगा O2 x by two जितना कम हुआ होगा, राइट। तो ये इतना चेंज हुआ है। तो अब इनिशियल कितना था 0.482 जितना N2 था, तो Equilibrium पे कितना होगा, तो इसमें से x जाएगा उतना, मतलब 0.482 माइनस एक्स जितना होगा। और ये जो रिएक्शन हो रही है वो 10 लीटर के वेसल में हो रही है, इसलिए हम उसको डिवाइडेड बाय 10 कर देंगे। सेम हियर O2 पहले इतना था 0.933 और उसमें से माइनस एक्स बाई टू जितना जाएगा, और 10 लीटर के कॉन्सेंट्रेशन में हम देखें तो ये इतना उसका कॉन्सेंट्रेशन होगा। Same for the N2O, वो पहले जीरो था, अब x जितना बना तो 10 लीटर वेसल में उसका कॉन्सेंट्रेशन होगा x बाई टेन। अब हमें पता है केसी की इक्वेशन, तो केसी की इक्वेशन में यहाँ पे हम प्रोडक्ट डिवाइडेड बाय रिएक्टेंट करेंगे तो N2 रेस टू टू होगा, N2 रेस टू टू होगा और O2 रेस टू वन होगा। ये सभी की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है, तो उस वैल्यू को हम सब्सटीट्यूट करेंगे। सब्सटीट्यूशन करने के बाद हमें सीधा फोकस करना है x पे। तो देखो यहाँ पे हमने क्या किया है कि ये जो x बाई टेन है उसका स्क्वायर यहाँ पे लिख दिया है, ये केसी की वैल्यू दी गई है, और यहाँ पे जो 0.482 माइनस एक्स है तो ये x की वैल्यू बहुत ही कम है, इसलिए हमने इसको यहाँ पे इग्नोर कर दिया। सेम हियर यहाँ पे भी हम इसको इग्नोर करने वाले हैं, तो ये दो स्पॉट पे उसको इग्नोर कर दिया, तो जो वैल्यू है वो हमने यहाँ पे लिख दी है। अब यहाँ पे हम अगर x को सॉल्व करें तो x की वैल्यू आएगी six point six into ten raise to minus twenty. अब इस वैल्यू को हम आगे के स्टेप में यूज़ करने वाले हैं। तो जैसे कि हमें पता है जो N2O का कॉन्सेंट्रेशन है वो कितना है x बाई टेन जितना, तो x हमें मिला है और डिवाइडेड बाई टेन करेंगे तो ये जो आंसर मिला हमें वो है Equilibrium मिक्सचर में N2O का कॉन्सेंट्रेशन। सेम वे से हम फाइंड आउट कर सकते हैं N2 और O2 के लिए। जैसे कि आपको पता है इस x को और ये माइनस एक्स बाई टू को हमने इग्नोर किया, तो यहाँ पे हमें N2 का कॉन्सेंट्रेशन मिला point four eight two divided by ten और इसका O2 का मिला point nine three three divided by ten, तो वो आंसर मिलेगी हमें point zero four eight two and point zero nine three three mole per litre. तो ये है हमारा आंसर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 7.9, nitric oxide react with Br2 and gives nitrosyl bromide as per the reaction given below. Reaction है 2NO gas plus Br2 gas gives 2NOBr.
When 0.087 mole of NO and 0.0437 mole of Br2 are mixed in a closed container at constant temperature, 0.0518 mole of NOBr is obtained at equilibrium. Calculate equilibrium amount of NO and Br2. तो जैसे कि मैंने बताया कि ऐसा कोई भी न्यूमेरिकल आए तब आपको टेबुलर फॉर्म में सारा डेटा लिख देना है। तो देखो मैंने यहाँ वही किया है, ये टेबुलर फॉर्म में लिख दिया है, ये हमारा NO और ये Br2 reactant है और ये हमारी प्रोडक्ट है। अब इनिशियल जो कॉन्सेंट्रेशन NO का दिया है वो है 0.087, Br2 का है 0.0437 और इनिशियल लेवल पे NOBr नहीं होगा, मतलब वो जीरो होगा। अब मोल रेशियो की बात करें तो आप जैसे कि रिएक्शन में देख सकते हो कि ये टू जेम वन जेम टू है, तो वो मैंने यहाँ पे लिख दिया टू जेम वन जेम टू। और Equilibrium पे हमें पता है NOBr का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो है 0.0518 मोल। अब इस डेटा का यूज़ करके हमें Equilibrium अमाउंट पे इन दोनों का मतलब NO and Br2 का कॉन्सेंट्रेशन फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम मोल रेशियो से। तो क्लियरली आपको यहाँ पे दिख रहा है कि 2 मोल ऑफ NOBr कब बनेंगे, जब 2 मोल ऑफ NO consume हो गए, राइट। तो इसी तरह से हम देख सकते हैं कि जब भी ये 0.0518 मोल ये फॉर्म हुआ NOBr, तो ये NO कितना कंज्यूम हुआ होगा, तो उतना ही कंज्यूम हुआ होगा, क्योंकि ये दोनों का मोल रेशियो कितना है, सेम। मतलब 2 मोल ये कंज्यूम हो गए तो ये 2 मोल बनेंगे, ये 2 मोल बने हैं मतलब ये 2 मोल कंज्यूम हुए हैं। वैसे ही ये 0.0518 मोल प्रोड्यूस हुए, मतलब ये 0.0518 मोल जितना कंज्यूम हुआ होगा। तो देखो अब हमें फाइंड आउट करना है कि Equilibrium पे ये कितना है, ये तो कंज्यूम हुआ इतना है, तो कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो एट Equilibrium कितना है, तो इनिशियल माइनस कंज्यूम। अब इनिशियल वो कितना था NO 0.087 और कंज्यूम कितना हुआ है तो वो है 0.0518 जितना। तो इन दोनों का डिफरेंस जो आएगा वो होगा हमारा equilibrium concentration of NO. Same वैसे हम Br2 के लिए भी कर सकते हैं, उसका मोल रेशियो कितना है, जब ये 2 मोल फॉर्म होता है तब ये 1 मोल कंज्यूम होता है। तो वही रेशियो को हमें यहाँ पे यूज़ करना है कि 2 मोल ऑफ NOBr जब फॉर्म होता है तो ये 1 मोल Br2 consume होता है। तो यहाँ पे 0.0518 जितना फॉर्म हुआ है तो ये कितना कंज्यूम हुआ होगा, तो ये 0.0518 बाई 2 जितना Br2 consume हुआ होगा। अब इसी नॉलेज का यूज़ हमें करना है, जैसे ऊपर किया था कि एट Equilibrium कॉन्सेंट्रेशन कितना होगा, इनिशियल माइनस कंज्यूम, तो वो हमने लिख दिया। इनिशियल Br2 कितना है तो 0.0437 और कंज्यूम कितना है 0.0518 बाई 2। तो इन दोनों का आप डिफरेंस लोगे तो आपको आंसर मिलेगा 0.0178 मोल। तो इसी तरह से हमें ये NO का और Br2 का Equilibrium कॉन्सेंट्रेशन पता चल गया है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 7.10 at 450 Kelvin Kp is equal to 2.0 into ten raised to 10 per bar for a given reaction. Reaction given है 2SO2 gas plus O2 gas gives 2SO3 gas. What is a Kc at this temperature? देखो यहाँ पे हमें Kc को फाइंड आउट करना है, तो पहले हमें इक्वेशन पता होनी चाहिए। आपको पहले ही बताया था मैंने Kp और Kc इक्वेशन का रिलेशनशिप। तो Kp is equal to Kc RT raise to delta N। अब यहाँ पे Kc को सब्जेक्ट बनाएंगे तो इक्वेशन मिलेगी Kp divided by RT raise to delta N। अब Kp की वैल्यू हमें पता है वो है two into ten raise to ten per bar, और डेल्टा एन कितना होगा तो हमारे प्रोडक्ट में से रिएक्टेंट के मोल को सब्सट्रैक्ट करना है। तो प्रोडक्ट के है टू और रिएक्टेंट के है टू प्लस वन थ्री, तो डेल्टा एन होगा माइनस वन, और आर की जो वैल्यू है वो है zero point zero eight three one litre bar per kelvin per mole. और यहाँ पे टेम्परेचर कितना है तो देखो टेम्परेचर यहाँ पे बताया है 450 केल्विन, तो टी हमने लिख दिया। अब सीधा हमें इन सभी वैल्यू को इस इक्वेशन में सब्सटीट्यूट करनी है। तो देखो वो हम सब्सटीट्यूट कर रहे हैं, के पी लिख दिया हमने, यहाँ पे मैंने आर लिख दिया, ये टी है और ये डेल्टा एन जो कि माइनस वन है। तो इन सबको सॉल्व करोगे तो आपको के सी की वैल्यू मिलेगी seven point four eight into ten raise to eleven litre per mole. ये यहाँ पे यूनिट कैसा है तो आप ये सभी वैल्यू रखोगे तो बाद में सिर्फ बचेगा लीटर पर मोल।